हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है चैनल में। आज देखिए हम लोग पढ़ेंगे Hindi pedagogy. Multiple choice question means होता है, देखिए पेडागोजी मीन्स कहते हैं हिंदी में शिक्षण शास्त्र के बारे में पढ़ेंगे। देखिए उसका नाम टॉपिक से आपका भाषा शिक्षण पार्ट नंबर टू। इसके पहले हम पार्ट वन का वीडियो बनाए हैं, जो हमारा नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वो पार्ट वन का वीडियो हमारा वो देख लें। जो भी ये प्रश्न हम लेके आए हैं आप सभी के लिए, ये JTET और CTET के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि परीक्षा में कितना बार पूछे जा चुके हैं और फिर से JTET CTET जो एग्जाम आने वाले हैं आपके परीक्षा में ये क्वेश्चन आएँगे। हम चाहते हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य देखें ताकि आपको बहुत ज्यादा फायदा हो अपने परीक्षा के लिए। आइए तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए नंबर फर्स्ट क्वेश्चन कहता है त्रिभाषा सूत्र। त्रिभाषा मतलब होता है तीन भाषा का सूत्र जो है में हिंदी का स्थान है। बताना है उसका हिंदी का स्थान क्या है। ऑप्शन ए राजभाषा के रूप में, क्या राजभाषा के रूप में है? ऑप्शन बी शास्त्रीय भाषा के रूप में, क्या ये शास्त्रीय भाषा के रूप में है? ऑप्शन सी स राजभाषा के रूप में एंड ऑप्शन डी राष्ट्रभाषा के रूप में। हम चाहते हैं सभी को हमारा वीडियो ये शेयर अवश्य कर दे ताकि और भी लोगों के पास Hindi Pedagogy का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिल सके। जिस तरह का आपका परीक्षा में क्वेश्चन आते हैं उसी टाइप का हम क्वेश्चन बना के आपको दे रहे हैं, समझा के हर क्वेश्चन को करवाएँगे और अपने आप में खुद से भी आप टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद लिखिएगा कमेंट बॉक्स में आप थर्टींथ क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन करेक्ट कर सकते, कितना क्वेश्चन करेक्ट कर पाए। तो बताना है कि त्रिभाषा सूत्र में हिंदी का स्थान है क्या है। राजभाषा के रूप में, राजभाषा मतलब क्या होता है कोई भी राज्य के लिए, शास्त्रीय भाषा के रूप में, सह राजभाषा मतलब उसके साथ मिला के, या तो ऑप्शन डी है राष्ट्रभाषा के रूप में। देखिए त्रिभाषा मतलब तीन भाषा के रूप में लिया गया है, एक न्यून माध्यमिक के रूप में लिया गया है, मध्य माध्यमिक के रूप में लिया गया है, इस तरह तीन भाषा है। इसमें से क्या है कि इसको रखा गया है राष्ट्रभाषा के रूप में, इस हिंदी का स्थान को त्रिभाषा सूत्र में रखा गया है। मीन्स ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रभाषा के रूप में आपका वन का डी करेक्ट आंसर होगा। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगे, समझ में आ रहा है, एक लाइक करके आप अधिक से अधिक अपने ग्रुप, पर्सनल, फ्रेंड सर्कल में शेयर अवश्य कर दें फ्रेंड्स, ताकि और भी लोगों को इसके फायदा हो सके। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर।
हिंदी भाषा की कक्षा में, अब देखिए हिंदी भाषा, हिंदी का लैंग्वेज जो है भाषा, वो कक्षा यानी क्लास चल रहा है, हिंदी की कक्षा चल रही है। अब देखिए उसमें क्या होती है, सभी बच्चे समान रूप से हिंदी सीखते हैं। अब देखिए जब हिंदी कक्ष, हिंदी भाषा की जब कक्षा चलती है तो क्या जितने बच्चे हैं वो समान रूप मतलब इक्वल रूप में क्या हिंदी सीखते हैं? समझ में आती है उन लोगों को? ऑप्शन बी, सभी बच्चे एक ही भाषा के नहीं होते हैं, क्या सभी लोग जो अलग-अलग होते हैं? ऑप्शन सी, सभी बच्चे समान रूप से हिंदी बोलते हैं। और ऑप्शन डी है सभी बच्चे एक ही भाषा के होते हैं। अब देखिए जब हिंदी भाषा की कक्षा चलती है, पहले आइए इसके बारे में कुछ समझते हैं कि जब हिंदी भाषा की कक्षा चल रही है, जब कोई बच्चे आएँगे तो कभी भी वो समान रूप से उनका कभी भी दिमाग जो है समान रूप से काम नहीं करेगा। तो ऑप्शन ए कहता है कि सभी बच्चे समान रूप से हिंदी सीखते हैं, ये तो आप ही नहीं सीख पाएँगे। जब सभी का दिमाग एक तरीके से काम नहीं कर रहा है तो ये ऑप्शन कभी भी फॉलो नहीं करेगा कि सभी बच्चे समान रूप से हिंदी सीखते हैं। देखिए अगला ऑप्शन बी है कि सभी बच्चे एक ही भाषा के नहीं होते, बिल्कुल सही है। सभी बच्चे जो है अलग-अलग भाषा के होते हैं और वो क्या है कि हिंदी सीखने के लिए आ रहे हैं। कोई क्या है कि कहा गया है, कह दिया गया है कि भारत में हिंदी आपको एक प्राथमिक एक अलग से भाषा के रूप में सीखना आपको अनिवार्य है। सपोज क्या है किन्हीं की भाषा जो है अपनी जहां की राजभाषा है, किसी की बंगाली है, किसी के मराठी है, किसी की आपकी जो है वो पंजाबी है, किसी के मलयालम है, तो कहा, कह दिया गया कि आपको जो है हिंदी सीखनी है, तो एक ही भाषा के नहीं होती, तो लग रहा है बिल्कुल सही है। अगला ऑप्शन देखिए सी, सभी बच्चे समान रूप से हिंदी बोल, देखिए अब सभी बच्चे जो एक ही तरीके से हिंदी नहीं बोल सकते हैं, कोई कम ज्यादा हिंदी बोलेंगे, ये भी ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। ऑप्शन डी है सभी बच्चे एक ही भाषा के होते हैं, ये भी गलत ऑप्शन लग रहा है कि सभी बच्चे जो है एक ही भाषा के कभी नहीं होते हैं, वो अलग-अलग भाषा के हो कि उनको हिंदी सीखना होता है। तो ऑप्शन बी देखिए कह रहा है कि सभी बच्चे एक ही भाषा के नहीं होते हैं, बिल्कुल सही, एक ही भाषा के वो नहीं होते हैं, मीन्स टू का option number B correct answer हो जाएगा। देखिए पेडागोजी आपको अगर सही करना है अपने एग्जामिनेशन हॉल में, बिल्कुल अपने माइंड को फोकस करना है, अपने दिमाग बिल्कुल वहीं पे लगाना है, आप हर क्वेश्चंस को सही करके आइएगा, बिल्कुल पॉजिटिव वे में बनाना है, सकारात्मक सोच के रूप में रखिएगा, आपका जो है हर क्वेश्चंस अकॉर्डिंग टू आप प्रश्न के साथ उसके ऑप्शंस को सही करके आइएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर।
भाषा और लिपि, देखिए सब भाषा के कहीं न कहीं कोई कोई लिपि होती है, जो हिंदी से लिखी होती है उसकी भाषा कहा जाए तो देवनागरी होती है, कोई अगर लिखी होती है इंग्लिश से उसकी भाषा जो है लिपि वो रोमन होती है। तो के संदर्भ में मतलब कि उसके बाद में कौन सा कथन सही है, मीन्स भाषा और लिपि में कौन सा कथन जो है इस जो है लिखा हुआ है, जो आपका स्टेटमेंट चार है उनमें से सही कौन है। ऑप्शन ए है एक भाषा विशेष को एक लिपि विशेष में ही लिखा जा सकता है। क्या एक जो भाषा है उसको एक लिपि विशेष में लिखा जा सकता है? अब बताइए, एक भाषा है कोई जरूरी नहीं है को एक ही लिपि में हम लिख सकते हैं, उसको तरह तरह के लिपि में लिखा जा सकता है। ऑप्शन बी है प्रत्येक भाषा की एक निश्चित लिपि होती है। क्या कह रहा है कि जितनी भी भाषा है उसकी क्या एक लिपि होती है, मतलब प्रत्येक भाषा मतलब क्या अलग अलग जितने भी भाषा है सबकी एक लिपि होती है। ऑप्शन सी है भाषा की समृद्धि के लिए केवल लिपि की उत्तरदायी है। क्या जितनी भी भाषा उसकी लिपि होना बहुत जरूरी है। ऑप्शन डी है किसी भी भाषा मतलब कोई भी लैंग्वेज भाषा को किसी भी लिपि में लिखा जा सकता है। आइए जब समझते हैं इसके बारे में तब हम बताएंगे इसका आखिर में ऑप्शन क्या सही होगा। अपने अपने कॉपी में आप जितने भी फ्रेंड्स हमारे हैं चेक कर सकते हैं कैंडिडेट लोग, ताकि आप अपने आप में टेस्ट भी कर सकते हैं। अब देखिए भाषा और लिपि में कहा रहा कथन सही जो है दोनों में बता रहा है कंपेयर, तो एक लिपि विशेष में लिखा सकता है भाषा को, कोई जरूरी नहीं है। प्रत्येक भाषा की एक निश्चित लिपि होती है, कोई आवश्यकता नहीं। जो हिंदी में लिखा जाता है उसे देवनागरी कहते हैं, देवनागरी उसकी लिपि होती है। अब देखिए जो बंग जो लिखा जाता है पंजाबी में उसे गुरुमुखी लिखी लिपि होती है। अब जो लिखा जाता है इंग्लिश में उसे कहते हैं रोमन लिपि। अब देखिए यहाँ पे अगर जो इंग्लिश में लिखा गया कोई जरूरी नहीं सबकी भाषा की अलग अलग लिपि होगी, जो आवश्यकता नहीं है। भाषा की समृद्धि के लिए केवल लिपि उत्तरदायी कोई जरूरत नहीं है, लिपि की आवश्यकता नहीं है कि भाषा के अनुरूप लिपि भी चेंज होगी। किसी भी भाषा को किसी भी लिपि में लिख सकते हैं आप, कोई भी भाषा को आप किसी भी लिपि में लिख सकते हैं। अगर आप लिखते हैं हिंदी से तो आपकी हो गई देवनागरी लिपि, अगर लिखते हैं हम इंग्लिश से तो हो गई आपकी रोमन लिपि। एग्जाम्पल तौर पर देखिए साइंस को आप लिख सकते हैं हिंदी में भी हो गया देवनागरी लिपि, और लिख सकते हैं इंग्लिश में भी तो हो गया आपका रोमन लिपि। इसी कारण कहा गया है आपका ऑप्शन डी क्यों होगा कि किसी भी भाषा को आप किसी भी लिपि में लिखा जा सकता है। इसका answer option number D correct answer होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है, चाहते हैं वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य देखें ताकि आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। डेली बेसिस पे हमारा वीडियो देखें, आपको डेली बेसिस पे एक न्यू न्यू वीडियो मिलता रहता है, तरह तरह का आपको हम ज्ञान देते रहते हैं। आप ज्ञान को लीजिए, दूसरे को वीडियो को शेयर अवश्य करें। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर की ओर।
भाषा अनुकरण, देखिए भाषा को अनुकरण किया जाता है, मतलब भाषा को ग्रहण किया जाता है, लिया जाता है, के माध्यम से ही सीखी जाती है, विचार किससे संबंध है। अब देखिए भाषा जो अनुकरण जो लेते हैं वो सीखी जाती है, बिल्कुल सही सीखते हैं लोग। अब ये विचार जो है किससे संबंध है, मतलब किसके द्वारा ये संबंध रखता है, आपको बताना है ये संबंध जो है किसने किया था। अध्ययन सीखी जाती है, यह विचार किनका है। देखिएगा यहाँ पे है ऑप्शन ए स्किनर से, स्किनर से क्या विचार है, ऑप्शन बी वाइगोत्स्की से, ऑप्शन सी चॉम्स्की से, ऑप्शन डी पियाजे से। बताइए कि भाषा अनुकरण के माध्यम जो सीखी जाती है विचार किससे संबंधित है, मतलब ये विचार किसने दिया था कि भाषा किससे समझा सीखा जाता है, अनुकरण के द्वारा सीखा जाता है। तो यह विचार किसने दिया था, किससे संबंधित है विचार ये, स्किनर, वाइगोत्स्की, चॉम्स्की, पियाजे। ये देखिए संबंधित स्किनर से है, मींस ऑप्शन नंबर ए वो आपका सही आंसर हो जाएगा कि भाषा अनुकरण के माध्यम सीखी जाती है, यह विचार दिया गया था स्किनर से दिया गया था, मतलब स्किनर से विचार संबंध है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। अहम केंद्रित भाषा, मतलब कोई भी चीज को अहम मतलब मैं कोई केंद्रित भाषा मतलब कि भाषा को केंद्रित के रूप में रखा जाता है, की संकल्पना किसके साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ी है, मतलब किसके साथ, किसने बताया कि अहम केंद्रित भाषा की एक संकल्पना है वो किस व्यक्ति के साथ जो है घनिष्ठ मतलब बहुत ही अच्छा रिलेशंस संबंध जो है बहुत ही अच्छा जुड़ा हुआ है, कनेक्ट किया गया है, वो बताना है संकल्पना किसके द्वारा दिया गया, अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना। Option A Chomsky, option B पियाजे, option C Skinner and option D Vygotsky. बताइए सो करेक्ट आंसर क्या होगा कि अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना जो है वो घनिष्ठ रूप से जुड़ा है, किसके द्वारा जुड़ी है, ये देखिए जुड़ा है पियाजे के द्वारा। मीन्स अगर क्वेश्चन आता है कि अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना घनिष्ठ रूप से जुड़ी है तो पियाजे से जुड़ी है अहम केंद्रित भाषा। कर लीजिएगा इसको भी वी आई, मतलब पियाजे से क्वेश्चन पूछ लिया करता है एग्जामिनेशन हॉल में।
टीचर्स के लिए जो भी हैं, JTET और CTET के लिए जो भी MCQ और भी लाने वाले हैं हम, ताकि आपको अगर हमारा वीडियो अगर निरंतर रूप में एक वीडियो देखते रहते हैं तो जब एग्जामिनेशन आने वाले हैं आपके JTET और CTET के, तो आप जरूर हिंदी MCQ का जो है आप पेडागोजी बना के आप आइएगा और इंग्लिश पेडागोजी का भी आपसे MCQ बन जाएगा बहुत ही इजी तरीके से, बहुत इजी होगा। फिर बचेगा देखिए आपका CDP, child development and pedagogy means बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, उसका भी जल्द हम लाने वाले हैं MCQ डिस्क्राइब करेंगे आपको, इसका ऑप्शन ये क्या होगा, और ताकि आप हर क्वेश्चन को रिलेट कर सकें और आप जब जाइएगा परीक्षा हॉल में तो इजी रूप में सब क्वेश्चंस को बना के आ सकें। तो ये अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना पियाजे से घनिष्ठ जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। भाषा शिक्षण में व्याकरण पढ़ाने के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला सिद्धांत या नियम है। अब देखिए बात रहती है भाषा शिक्षण में। अब समझेंगे यहां से भाषा शिक्षण का अर्थ क्या होता है। अब देखिए भाषा शिक्षण एक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? या तो ये हुआ क्या है, एक माध्यम है जिसमें हम क्या है कि इस बात पर बल दिया जाता है, किस पर बल देते हैं कि बच्चा पढ़ना लिखना कैसे सीखता है। भाषा शिक्षण का मतलब है कि बच्चा लिखना कैसे पढ़ना सीखता है, किसी बच्चे की पढ़ना लिखना किस प्रकार से सिखाया जाए। जरा वो भी देखते हैं कि बच्चे को कैसे पढ़ाया जाए, कैसे सिखाया जाए, ताकि वह भाषा का समझ के साथ क्या है प्रयोग कर सके। अगर कोई बच्चे बढ़िया रूप से किसी भी चीज को सीखते हैं तो भाषा में उनकी अच्छा एक पकड़ हो सकता है, वो प्रयोग अच्छे से कर सकते हैं। साथ ही क्या है कि बच्चे जो हैं भाषा को समाज की व्यवस्था के अनुरूप डालने के लिए भी भाषा शिक्षण की आवश्यकता होती है। अब देखिए भाषा शिक्षण के लिए वाइगोत्स्की के अनुसार कुछ कहा गया, देखिए क्या कहे हैं कि बालकों के भाषा सीखने में समाज तथा परिवार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उनकी भूमिका जो है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती है समाज तथा परिवार की। भाषा देखिए बाल विकास में सहायक होती है तथा शिक्षक द्वारा बालक की इसी प्रवृत्ति का ध्यान रखते हुए शिक्षण नीति क्या हुई, अपनाई जाती है, शिक्षण से लोगों को पढ़ाई जाती है। अब देखिए इसमें क्या है कि भाषा शिक्षण के कुछ उद्देश्य भी हैं।
उद्देश्य क्या है कि वक्ता के कथन को समझने की योग्यता होनी चाहिए कि जो अगला व्यक्ति वक्ता बोल रहे हैं वो क्या कह रहे हैं, उसके कथन को, उसकी वाक्य को हमको समझने की क्या है योग्यता रखना है, मीन्स एबिलिटी रखना है, ताकि हम बहुत आसान रूप से समझ सके। वही देखिए क्वेश्चन कहता है कि भाषा शिक्षण, आइए क्वेश्चन पे आते हैं, मैं व्याकरण पढ़ने, पढ़ाने के लिए। अब देखिए भाषा शिक्षण मतलब हिंदी में व्याकरण बहुत जरूरी होती है। व्याकरण मतलब क्या होता है, इससे शुद्ध शुद्ध हम पढ़ना लिखना बोलना सीखते हैं, वही कहलाता है व्याकरण। प्रयुक्त किया जाने वाला सिद्धांत या नियम क्या होता है, जरा सा आपको वो बताना है। आइए ऑप्शन ए है आवृत्ति का सिद्धांत। क्या वो आवृत्ति सिद्धांत होता है? ऑप्शन बी अनुकरण का सिद्धांत मतलब होता है करके सीखना, उसे बोलते हैं अनुकरण का सिद्धांत। ऑप्शन सी आगमन एवं निगमन का नियम। आगमन मतलब आना, निगमन मतलब देना, मतलब इंडक्टिव और डिडक्टिव मेथड कहते हैं उसको। आगमन और निगमन मतलब आने और देने का जो मेथड कहते हैं उसे कहते हैं आगमन और निगमन नियम। एंड ऑप्शन डी है अनुबंधन का सिद्धांत। अब देखिए भाषा शिक्षण में व्याकरण पढ़ाने की सबसे प्रयुक्त सिद्धांत कहा जाए तो आगमन और निगमन नियम कहा जाए। सबसे देखिए बेस्ट ऑप्शन आपका होगा, सबसे अच्छा ऑप्शन, तो आगमन एवं निगमन नियम के द्वारा व्याकरण पढ़ने का सबसे अच्छा सिद्धांत या नियम है तो वो आपका है आगमन एवं निगमन नियम। ये भी कर लीजिएगा आप, V V I question number six. Option number C हो जाएगा शिक्षण में व्याकरण पढ़ने के लिए आगमन एवं निगमन नियम की आवश्यकता होती है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। विद्यार्थी की भाषा पर उसके सामाजिक परिवेश का प्रभाव पड़ता है, यह सिद्धांत है। क्वेश्चन कहता है कि विद्यार्थी की भाषा, विद्यार्थी जो भाषा सीखते हैं उसके सामाजिक मतलब समाज का जो परिवेश है, देखा जाता है उनको कैसे वो करते हैं, उस पर का प्रभाव इफेक्ट पड़ता है, यह सिद्धांत है। यह सिद्धांत जो है किस चीज से पड़ता है? ऑप्शन ए है अनुबंधन का, ऑप्शन बी अनुकरण का, ऑप्शन सी साहचर्य का एंड ऑप्शन डी जीवन समन्वय का। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, सही ऑप्शंस। फिर समझिए क्वेश्चन कहता है, प्रश्न कह रहा है कि विद्यार्थी की भाषा, भाषा जो सीखते हैं उसके सामाजिक परिवेश, समाज में जो परिवेश सीखता है वो ग्रहण करता है, क्या प्रभाव पड़ता है, यह सिद्धांत जो है कैसे किसी चीज से करके सीखने को बोलते हैं, उसे कहते हैं अनुकरण का सिद्धांत। सिद्धांत कैसा है तो अनुकरण का होगा, मीन सेवेंथ का बी करेक्ट आंसर होगा, अनुकरण का सिद्धांत कहेंगे। आइए बढ़ते को नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नंबर एट देखते हैं, भाषा शिक्षण की विधियां मुख्यतः डैश पर निर्भर करनी चाहिए।
ऑप्शन ए परीक्षा पद्धति, ऑप्शन बी बच्चों का स्तर, आयु और प्रकरण, ऑप्शन सी समय अवधि एंड ऑप्शन डी लक्ष्य भाषा। अब कहता है देखिएगा फ्रेंड्स कि भाषा शिक्षण की विधियां, भाषा जो सीखते हैं मुख्यतः किस पर निर्भर करनी चाहिए? क्या वो परीक्षा पद्धति पर करनी चाहिए? ऑप्शन बी आपका है बच्चों का स्तर, आयु, प्रकरण पे, समय अवधि या लक्ष्य भाषा पे करनी चाहिए। यहां पे देखिए शिक्षण की विधियां जो है वो बच्चों की स्तर पे, बच्चों का लेवल क्या उस पर होनी चाहिए, उसके आयु के और वो प्रकरण पे। मीन्स ऑप्शन नंबर जो है वो बी करेक्ट आंसर होगा कि बच्चों की लेवल, उसकी आयु को देखा जाए, उसकी एज को और प्रकरण को, उस विधियां से जो है निर्भर करनी चाहिए। मीन्स ऑप्शन नंबर बी वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। मातृभाषा शिक्षण। अब देखिए बताए थे कि मातृभाषा शिक्षण मतलब किसी चीज को ग्रहण करना, मातृभाषा मतलब जो मां से सीखा जाए, मातृभूमि कहा जननी जन्मभूमिश्चा है ना, जो जननी जन्मभूमिश्चा, जो मां के द्वारा सीखा जाता है उसे कहते हैं मातृभाषा शिक्षण। जो सीखा जाए उसे क्या कहेंगे? देखिए विद्यार्थी के भाषा शिक्षण में व्यवधान उत्पन्न करता है। ऑप्शन बी शिक्षण को सरल बनाता है। ऑप्शन सी अध्यापक के शैक्षिक कार्य में बाधक बनता है। ऑप्शन डी शिक्षक सिद्धांतों के विपरीत है। ये देखिए आपका नकारात्मक ऑप्शन है, शिक्षक सिद्धांतों के विपरीत है, मतलब उल्टा। ये तो हो नहीं सकता है कि मातृभाषा शिक्षण जो है वो क्या करता है, जो मां से सीखा जाता है भाषा वो क्या करता है लोगों को, विद्यार्थी के भाषा शिक्षण में व्यवधान उत्पन्न करता है, मतलब व्यवधान मतलब होता है समस्या उत्पन्न करता है। ये तो बिल्कुल नहीं, समस्या कभी उत्पन्न नहीं करेगा मातृभाषा शिक्षण। शिक्षण को सरल बनाता है, क्या शिक्षण को आसान बनाता है वो? अध्यापक के शैक्षिक कार्य में बाधक बनता है, क्या मातृभाषा कभी बाधक बन सकता है? क्या नहीं बन सकता है। ऑप्शन सी भी देखिए आपका नेगेटिव ऑप्शन हो गया। ऑप्शन डी भी देखिए नेगेटिव ऑप्शन है, शिक्षक सिद्धांतों के विपरीत है, उल्टा है, ये भी आपका नहीं होगा। मीन्स देखिए मातृभाषा जो है वो शिक्षण को सरल मीन्स आसान बनाता है। नाइन्थ का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, शिक्षण को सरल मीन्स आसान बनाता है मातृभाषा शिक्षण।
आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर टेंथ की ओर। गणित के शिक्षक ने राहुल को वाक्य सही करने के लिए कहा। अब देखिए गणित के एक शिक्षक हैं, यानी कि मैथ्स के एक शिक्षक हैं, राहुल लड़का है, को वाक्य सही करने के लिए कहा। उनके द्वारा ऐसा करना भाषा शिक्षण के किस सिद्धांत के अंतर्गत आएगा? मतलब कौन से सिद्धांत के अंतर्गत आएगा जो कि सही करने के लिए कहा गया है। ऑप्शन ए मनोरंजन, क्या मनोरंजन होगा, बहुत, बहुत ही मजा लगेगा उसको। ऑप्शन बी अनुकरण, ऑप्शन सी मौखिक एवं लेखन कार्य का सिद्धांत, एंड ऑप्शन डी बहुमुखी प्रयास। चलिए बताइए कि जब गणित के शिक्षक ने राहुल से वाक्य को क्या है सही करने के लिए कहता है, कहें तो ऐसा करना भाषा शिक्षण के कौन से सिद्धांत के अंतर्गत अंतर्गत आता है? मतलब किस चीज से वो इस चीज को सीखेगा। वो मनोरंजन से बिल्कुल नेगेटिव तो होगा नहीं, अनुकरण के द्वारा नहीं होगा, मौखिक एवं लेखन कार्य का सिद्धांत नहीं होगा। सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या, क्या हो जाएगा? बहुमुखी प्रयास। मतलब कि बहुत ज्यादा प्रयास करके वो जो है वाक्य को सही करने के लिए वो चाहेगा। मीन्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा टेंथ का आपका बहुमुखी प्रयास वो सिद्धांत है। मीन्स टेंथ का option number D correct answer हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक नहीं किए, लाइक करके अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल में फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब अवश्य कर दें। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की ओर। कविता पाठ करवाना किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है? कविता का पाठ जो है करवाया जाता है, कविता पाठ पढ़ाया जाता है हिंदी में। हिंदी में दो तरीका का होता है, एक कहानी पढ़ाया जाता है, एक कविता पढ़ाया जाता है। कौन सिद्धांत के अंतर्गत वो आता है? ऑप्शन ए जीवन समन्वय का सिद्धांत, क्या जीवन के अनुसार सिद्धांत आता है? ऑप्शन बी शिक्षण सूत्रों का सिद्धांत, शिक्षण के सूत्र जो है उस सिद्धांत के अंतर्गत आता है। ऑप्शन सी क्रियाशीलता का सिद्धांत, उसके अंदर आता है जो क्रियाशीलता करता है लोग। एंड ऑप्शन डी बाल केंद्रिता का सिद्धांत। आइए समझते हैं क्वेश्चंस को। कविता का जो है पाठ करवाया जाता है लोगों को, वो कहता है किस सिद्धांत के अंतर्गत ये आता है, कौन सिद्धांत के अंतर्गत ये आएगा। एक करवाया जाता है कहानी पाठ, एक करवाया जाता है कविता पाठ। कविता पाठ में उसके पढ़े जाता है, उसका सारांश को समझाया जाता है, उसके भावार्थ को बताया जाता है, उसके अर्थ को बहुत ही आसान किया जाता है। तो ये कौन से सिद्धांत के अंतर्गत आएगा?
जीवन समन्वय, शिक्षण सूत्रों का सिद्धांत, क्रियाशीलता का सिद्धांत या बाल केंद्रितता का सिद्धांत। एक कविता पाठ जो करवाएगा ये सिद्धांत क्रियाशीलता का सिद्धांत कहलाता है। मतलब क्रिया के अनुरूप जो उसको क्रिया के क्रिया का अनुरूप करवाया जाए उसे कहते हैं क्रियाशीलता का सिद्धांत। कविता पाठ करवाया जाएगा क्रियाशीलता के अंतर्गत करवाया जाता है। तो आपका जो है वो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इलेवेंथ का सी ऑप्शन। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की ओर। भाषा शिक्षण आवश्यक है। अब देखिए भाषा शिक्षण जो है क्यों आवश्यक है। अब देखिए भाषा शिक्षण में क्या क्या आते हैं। देखिए भाषा शिक्षण में जो कुछ सिद्धांत भी आते हैं, जैसे हो गया आपका अनुबंधन का सिद्धांत आते हैं, अनुकरण का सिद्धांत आता है। देखिए अनुकरण मतलब होता है इमिटेशन करना, किसी चीज को आप ग्रहण करना। और देखिए क्या आता है इसमें, अभिप्रेरणा के एवं रुचि के सिद्धांत भी आता है। अभी पढ़ाएँ आपको ऑप्शन में क्रियाशीलता का सिद्धांत भी आता है शिक्षण का आपका आवश्यक में। तो भाषा शिक्षण आवश्यक है, किसके लिए आवश्यक है? ऑप्शन ए भाषाई कौशलों से परिचित कराने के लिए, ऑप्शन बी बच्चों की कल्पनाशीलता को बढ़ाने के लिए, ऑप्शन सी सृजनात् सृजनात्मकता, समझिएगा ऑप्शन सी है सृजनात्मकता का विकास करने के लिए, एंड ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। आइए समझते हैं कि भाषा शिक्षण जो आवश्यक है, मीन जरूरी है किसके लिए? भाषाई कौशल को परिचित करने के लिए। भाषा का जो कौशल होता है उसके भाषा को बढ़ाने के लिए, उसके स्किल्स को मतलब कि सभी के रूप में अच्छा करने के लिए, बिल्कुल ऑप्शन सही है ये। बच्चों की कल्पनाशीलता को बढ़ाने के लिए, बच्चे की जो कल्पना है, सोचने वाली चीज है, उसको बढ़ाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी है सृजनात्मकता को विकास करने के लिए, मतलब कि बच्चे का सृजन शक्ति जो है कितना तीव्र अधिक हो जाए उसके लिए भी किया जाता है। तो ऑप्शन तीनों देखिए यहाँ पे सही हो रहा है, A B C means option number D वो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि भाषाई कौशलों से परिचित कराने के लिए भी होगा, बच्चों की कल्पनाशीलता बढ़ाने के लिए भी, और सृजनात्मकता का विकास करने के लिए भी। मीन्स ट्वेल्थ का ऑप्शन नंबर डी वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए आज का अंतिम प्रश्न पे आते हैं भाषा शिक्षण पे, जो कि आपका कर लीजिएगा इसको आप भी भी आई, कितना बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न ये एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर, माने हाई जो लेवल होता है स्तर, पर हिंदी भाषा की समावेशी शिक्षा, समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। उच्च प्राथमिक स्तर जो होता है लेवल, वो हिंदी भाषा की, जो हिंदी भाषा होती है, समावेशी कक्षा का स्वरूप जो है वो निर्धारित करने में सबसे ज्यादा, सर्वाधिक सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण वो किस चीज की होती है? ऑप्शन ए अभ्यास कार्य, मतलब प्रैक्टिस वर्क क्या करनी चाहिए लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा को समावेशी शिक्षा कक्षा का समावेशी मतलब होता है हर एक लोगों को बराबर बराबर रूप में पढ़ने के लिए प्रेरणा करना समावेशी कक्षा कहा जाता है। ऑप्शन बी शिक्षण प्रक्रिया, शिक्षण के द्वारा एक प्रोसेस किया जाए। ऑप्शन सी आकलन किया जाए, लोगों को देखा जाए किसके द्वारा कौन अच्छा कर रहे हैं। एंड ऑप्शन डी पाठ्य पुस्तक के द्वारा। बताइए इसका सही आंसर क्या होना चाहिए कि उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो है वो अभ्यास से होगी, उच्च प्राथमिक स्तर में शिक्षण प्रक्रिया से होगी कि आकलन से होगा कि पाठ्य पुस्तक से होगी। उच्च प्राथमिक स्तर में शिक्षण प्रक्रिया के द्वारा होगा। शिक्षण मतलब होता है किसी चीज को अच्छा से सिखाना, उसको शिक्षा के प्रोसेस के द्वारा ही लोग उच्च प्राथमिक स्तर पे हिंदी को अच्छी तरह से महत्वपूर्ण योगदान जो होता है वो आपका शिक्षण प्रक्रिया होता है। मीन्स थर्टींथ का ऑप्शन नंबर बी वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। शिक्षण प्रक्रिया ऐसी जो है वो समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होए वो आपका शिक्षण प्रक्रिया होती है। तो यहाँ पे थर्टींथ क्वेश्चन आप लास्ट करवाएं और भी इस टाइप के हम महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने ले आएंगे। अधिक से अधिक इसको आप शेयर कर दें, लाइक अवश्य करें और चैनल फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस कर दें। Okay, thank you.